Hello everyone, a very very warm welcome to all of you in the Let's Crack CBSE 7th। जल्दी से सभी लोग लाइव आ जाओ, वीडियो को ज्वाइन कर लो। आज हम लोग करने वाले हैं NCERT की एक्सरसाइज। चैप्टर कौन सा होगा? Perimeter and Area, ठीक है। जो अभी हम लोगों ने पढ़ा Perimeter and Area, उसी का हम लोग करने वाले हैं NCERT Exercise. तो सभी लोग जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो, लाइव आ जाओ, सेशन को ज्वाइन कर लो, जल्दी जल्दी ज्वाइन करो और कमेंट करो कि हमने ज्वाइन कर लिया। जल्दी से ज्वाइन कर लो। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा क्या करना है आप सभी को पता ही है। Let's Crack CBSE 7 channel को सब्सक्राइब कर लेना है और कर देना है बेल आइकन को प्रेस। तो बेल आइकन को प्रेस कर दोगे तो आपको लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन टाइम पे मिल जाएगी। जब भी कोई लाइव आएगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। और आज के वीडियो में भी हम आपके लाइव कमेंट पे रिप्लाई नहीं करेंगे, हम भी आपके साथ में चैट पे ही रिप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आप लोग चैट में ध्यान देना कि चैट में अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन पूछने होंगे तो आप चैट में मैसेज करना और उसी में हम आपको रिप्लाई भी करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करने से पहले आपको थोड़ा सा अपने बारे में इंट्रोडक्शन दे देते हैं। जिसने मेरी क्लासेस को पहली बार देख रहे होंगे जो भी, उनके लिए मैं बता देती हूँ। I am Jyoti Jaiswal, your maths educator. I completed MSc in Mathematics. I also completed my B.Ed with the science stream. I have 3-year teaching experience of offline as well as online. I taught many students of ICSE and CBSE board. I qualified UPTET and CTET both in the primary and junior level. Okay, तो ये रहा मेरा शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन। चलो सभी लोग जल्दी से वीडियो को ज्वाइन कर लो, वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो, ठीक है। और सबसे पहले एक बार बता दिया करो I am audible और विजिबल। ओके, तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। स्टार्ट करने से पहले आपको बता देते हैं कि Unacademy पे मेरी स्पेशल क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। आप लोग कैसे फॉलो कर सकते हो? Unacademy का लर्निंग ऐप कर लो इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद गोल सेलेक्ट कर लो CBSE class 7। तो गोल सेलेक्ट कर लिया CBSE class 7। वहां पे सर्च करना Jyoti Jaiswal, ठीक है। वहां पे क्या सर्च करोगे? Jyoti Jaiswal सर्च करना है आप सभी को और कर लेना है मुझे फॉलो। तो आप सभी मुझे फॉलो कर सकते हो Unacademy के लर्निंग ऐप पे भी आपको ऐप इंस्टॉल करना है, जल्दी से मुझे फॉलो कर लेना है, ठीक है। तो जल्दी जल्दी फॉलो कर लो सभी लोग, बहुत ही अच्छा हम लोग वहाँ पे भी पढ़ाई करते हैं अच्छे से इंटरेस्ट लेते हुए, पोल करते हैं, क्विजेस करते हैं और बहुत ही कुछ इंटरेस्टिंग करते रहते हैं, ठीक है। तो चलो ओके, आपको Unacademy की तरफ से बहुत सारे कंटेंट फ्री में प्रोवाइड किए गए हैं। क्या क्या है कंटेंट बेटा, ये देखो, आप अनलॉक कर सकते हो सारे फ्री कंटेंट्स को by using the code JJLIVE। तो आपको क्या करना है, JJLIVE कोड को अप्लाई करना है और बहुत सारे फ्री कंटेंट को आप कर सकते हो अनलॉक। क्या क्या होता है इसमें, तो आपको मिलता है free test, attempt daily T twenty test series and check how much you can score. आपने कितना स्कोर किया है ये आप चेक भी कर सकते हो। लीडर बोर्ड की पोजीशन जैसे होती है ना, वैसे ही आप यहाँ पे भी देख सकते हो कितने ढेर सारे बच्चों में आपकी पोजीशन क्या है, आपकी रैंकिंग क्या है, सब कुछ अच्छे से चेक कर सकते हो। Attend the analysis session to get your doubt clear. एक एनालिसिस सेशन होता है जिसमें आप अपने क्वेश्चंस को पूछोगे, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। This test series will cover some easy to the medium and difficulty level question. इस टेस्ट सीरीज में सभी टाइप के क्वेश्चन होते हैं, इजी लेवल के भी क्वेश्चन होते हैं, मीडियम लेवल के भी क्वेश्चन होते हैं और डिफिकल्टी लेवल के भी क्वेश्चन होते हैं। तो आपको सारे टाइप के क्वेश्चन जो है ना वो इसमें देखने को मिल जाएंगे। ओके, नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्या-क्या मिलता है, daily practices, live test, live quizzes, creative content, बहुत कुछ इंटरेस्टिंग मिलता है। तो आप क्या करोगे, अनलॉक करोगे इन सभी को by using the code JJLIVE। आपको क्या करना है बेटा, JJLIVE कोड को अप्लाई करना है और सारे फ्री कंटेंट जो है इसको कर लेना है अनलॉक। ओके, तो इन सारे कंटेंट को आप लोग कर सकते हो unlock by using the code. आप लोगों को सिर्फ मेरी ही क्लास के लिए नहीं, आपको किसी भी एजुकेटर की क्लास बेटा, आपको जो एजुकेटर पसंद है आप उनकी क्लास देख सकते हो इस कोड को अप्लाई करके। ठीक है, तो देखो आपको मिलती हैं सारे एजुकेटर्स की special classes, daily free special classes by for class 6, class 7 and class 8। तो क्लास 6, क्लास 7, क्लास 8 के सारे स्पेशल एजुकेटर्स, मतलब सारे एजुकेटर्स की जो स्पेशल क्लासेस होती है वो आपको यहाँ देखने को मिलती हैं। Live session by the top educators on the syllabus completion, आपका Syllabus भी प्रॉपर वे में कंप्लीट करवा दिया जाता है। यहाँ पे क्या-क्या होते हैं, जैसे कि अभी हमने बताया था, लाइव फ्री पोल्स होती हैं, क्विजेस होते हैं, doubt solving and other interesting classes, वो भी किसमें, फ्री में। ओके, तो इन सभी चीजों को आप कर सकते हो अनलॉक, बस एक सिंपल सा कोड अप्लाई करके JJLIVE। तो जिसने बेटा पहले से ही अप्लाई कर रखा है कोड, जिसने स्पेशल क्लासेस देख रखी हैं, तो उनके लिए ये कोड नहीं अप्लाई होगा। अगर कोई बच्चा न्यू ज्वाइन करता है, जैसे कि आप Unacademy का learning app new new install करते हो, तो आपको पूरा डिटेल में बताते हैं क्या करना होगा। ठीक है, अलग-अलग क्लासेस के लिए बेटा अलग-अलग बैचेस अवेलेबल हैं, तो आपको जिस एजुकेटर की ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है, जिस एजुकेटर को आपको फेवरेट है, उनके बैच आप ज्वाइन कर सकते हो और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकते हो। ठीक है, तो क्लास 6, क्लास 7 और क्लास 8 सारे क्लासेस के लिए अलग-अलग बैचेस अवेलेबल है, बहुत सारी बैचेस हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट अब हम आपको पूरा प्रोसीजर बताते हैं जिससे कि आप क्या कर सकते हो, Unacademy पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हो और अपने फ्री कंटेंट को अनलॉक भी कर सकते हो और आपके जो फेवरेट एजुकेटर हैं उनकी क्लासेस भी आप अटेंड कर सकते हो। तो क्या करना है देखते हैं। तो आपको करना है गूगल के प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल। कहाँ पे जाना है सबसे पहले, तो सबसे पहले आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे। ठीक है, गूगल के प्ले स्टोर पे जाइएगा।
गूगल के प्ले स्टोर पे जाइएगा, वहाँ पे टाइप करिएगा Unacademy learning app. Unacademy learning app आप कर लेना इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगा फिर गोल सेलेक्ट करने का। तो आप गोल में सेलेक्ट करना क्या, CBSE Class 7, जो भी आपका गोल है। आपका अगर 8 है तो 8 सेलेक्ट करना, 9 है ना 9, 6 है तो 6, ठीक है। तो अभी Class 7 की क्लासेस है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि आपको गोल सेलेक्ट करना है CBSE Class 7। उसके बाद आप मेरा नाम सर्च कर लेना, Jyoti Jaisawal, ठीक है। आप ये सर्च करना और फिर जब आप किसी भी क्लासेस पे क्लिक करोगे, किसी भी क्लासेस पे आप क्लिक करोगे तो आपसे पूछेगा कि unlock free content by using the code. क्या आपके पास कोड है? तो आप बिल्कुल कोड अप्लाई करना JJLIVE, ठीक है। इस कोड को आप अप्लाई करोगे तो आपकी ये सारे जो फ्री कंटेंट है, स्पेशल क्लासेस है, ये हो जाएंगी अनलॉक और आप आराम से इसको फ्री में एंजॉय कर सकते हो, जैसे कि आप लोग यूट्यूब पे भी फ्री में सारी चीज़ें देखते हो, है ना। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है बेटा, कुछ भी नहीं करना है, बस सिंपली आपने Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है, गोल सेलेक्ट करना है, नाम सर्च करना है और ये कोड अप्लाई कर देना है। बस आप फ्री में कंटेंट ज्वाइन कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। और अगर किसी को और कुछ एक्स्ट्रा चाहिए और बहुत सारी चीज़ें चाहिए तो आप Subscription भी ले सकते हो। तो गेट Subscription पे ऑप्शन पे जाओगे तो आपको दो दो Subscription मिलेंगे। क्या होता है दो दो Subscription? एक होता है प्लस Subscription Unacademy का और एक होता है आइकॉनिक Subscription। तो प्लस में मैं बेनिफिट बताती हूँ और आइकॉनिक की भी मैं आपको बेनिफिट बता देती हूँ। तो आपको जो भी, ठीक है, प्लस बेस्ट लगेगा तो प्लस लेना, आइकॉनिक बेस्ट लगेगा तो आइकॉनिक ले लेना। तो आपको मैं दोनों की बेनिफिट बता देती हूँ। तो Unacademy के प्लस Subscription में आपको क्या मिलता है? Live classes for all subjects daily, weekly quizzes, doubt solving live classes, practice question, test series, ये सब आपको मिलते हैं Unacademy के प्लस Subscription में। Learn live from your comfort of your home, अपने घर पे बैठ के आप पढ़ाई कर सकते हो, जैसे कि अभी आप पढ़ाई कर रहे हो ठीक उसी तरह से अपने घर पे बैठ के आप पढ़ाई कर सकते हो। अनलिमिटेड एक्सेस होता है to all the courses, means इसमें आप मोबाइल से, लैपटॉप से, पीसी से, कहीं से भी देख सकते हो। इंडिया के top educators हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, ऑल ओवर इंडिया के top educators आपको मिल जाते हैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। उसके बाद रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशन होते हैं, लाइव टेस्ट सीरीज होती है, और क्या होता है, स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाता है पीडीएफ के फॉर्म में, ये सब आपको फ्री कंटेंट में भी मिल जाते हैं, ठीक है। आंसर राइटिंग सेशन होता है, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी होते हैं, ठीक है। तो ये सब हो गई बेटा प्लस Subscription की बेनिफिट। क्या क्या है प्लस में, एक बार शॉर्ट में देख लेते हैं। तो प्लस में आपको मिलते हैं इंडिया के best educator, interactive live classes, live test, live quizzes, creative corner, ये सब आपको मिलते हैं प्लस Subscription में। चलिए चलते हैं आइकॉनिक की तरफ। आइकॉनिक में आपको क्या क्या मिलता है? तो आइकॉनिक में मिलते हैं इंडिया के बेस्ट एजुकेटर, ये सारी जो चीजें हैं ना प्लस में, ये सब आपको आइकॉनिक में भी मिलेगी। आइकॉनिक में एक्स्ट्रा क्या मिलेगा ये देखते हैं। तो प्लस की बेनिफिट आइकॉनिक में तो है ही, ठीक है। एक्स्ट्रा क्या क्या है? पर्सनल मेंटर होते हैं, लाइव डाउट सोल्यूशन होते हैं, पेरेंट कनेक्ट, स्टडी प्लानर, ये सब आपको बेटा मिल जाता है आइकॉनिक के Subscription में। गॉट इट? तो प्लस और आइकॉनिक, आइकॉनिक प्लस से भी बढ़िया Subscription है, ये लोगे तो आपको और सारी बेनिफिट मिल जाती है। और इसके क्या प्राइजेज हैं वो आप Subscription जब लोगे तो आपको वहां पे शो हो जाएगा। ओके, चलो तो ये सब हो गई बात Unacademy के Subscription की। और यहाँ पे बहुत सारे educators हैं जिनके पास 20-20 ईयर का एक्सपीरियंस है, तो काफी ज्यादा एक्सपीरियंस होल्डर भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। ओके, और जिसने अभी तक टेलीग्राम का ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो आप टेलीग्राम का ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लेना। वीडियो के description बॉक्स में आपको नीचे लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पे क्लिक करना और टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर लेना। जितनी भी वीडियो होती है ना, इनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको दी जाती है टेलीग्राम के ग्रुप पे, ठीक है। और ये ग्रुप बहुत ज़्यादा लोग हैं इसमें, ठीक है, बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी अवेलेबल हैं यहाँ पे, तो उनको लिंक मिलती है, सबसे जल्दी से आ जाते हैं, वीडियो को ज्वाइन कर लेते हैं, है ना। तो जिसने अभी तक टेलीग्राम का ग्रुप नहीं ज्वाइन किया, ज्वाइन कर लो। नेम मैं बता देती हूँ, let's crack CBSE class 6 to 8, ठीक है, let's crack CBSE class 6 to 8, ये है टेलीग्राम के ग्रुप का नाम। तो आप ग्रुप के नेम सर्च करोगे तो मे भी मिल जाए, नहीं तो आप लिंक से ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो सारी चीजें क्लियर हो गई। अब आज ओके, तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, आज हम लोग करने वाले हैं Perimeter and Area की NCERT Exercise। जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आज हम लोग Perimeter and Area का करेंगे एक्सरसाइज ओनली। ओके, आज हम लोग कुछ भी नहीं पढ़ेंगे। इसके पहले हमने आपको क्या बताया था कि हमारा Perimeter and Area चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है, उसकी थ्योरी हमने अच्छे से समझ ली है, कुछ कुछ क्वेश्चंस भी हम लोगों ने कर लिए थे, ठीक है। तो आज हमें क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ हम लोग आज करने वाले हैं Perimeter and Area की NCERT Exercise। तो are you ready guys? Comment करो, जल्दी से कमेंट करके बताओ, do comment, do comment, comment करके बताओ are you ready, excited, whatever you, जल्दी जल्दी बताओ क्या हो आप, रेडी हो, एक्साइटेड हो, क्या हो। चलो तो हम लोग ज्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे बेटा, बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे, ओनली 10 क्वेश्चन करेंगे। और इन 10 क्वेश्चन के थ्रू आपको मैं कोशिश करूंगी कि सारे जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं सभी आपको इस वीडियो में ही कंप्लीट हो जाए, ठीक है। एक भी क्वेश्चन आपके लेफ्ट नहीं रहे। अगर कुछ रह जाते हैं, आपके कुछ डाउट होते हैं, तो बिल्कुल आप लोग फ्री हो कमेंट सेक्शन में पूछने के लिए। तो आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में ही मेरा मिलेगा आपको, जो भी पूछना है कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं भी आपको कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करूंगी, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सिर्फ पढ़ाई करने वाले हैं। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा कंटेंट होगा सिर्फ और सिर्फ NCERT की एक्सरसाइज। आज हम लोग कुछ भी और नहीं करेंगे, तो ये चीज आप लोग सुन लिए हो अब, ठीक है, कि आज हमें सिर्फ NCERT Exercise करनी है। स्टार्ट किया जाए।
स्टार्ट किया जाए, जल्दी से बताओ, रेडी हो? स्टार्ट कर दें? सभी लोग आ चुके हो ना? ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, जल्दी से सभी के पास पहुंचा दो। हम लोग आज स्टार्ट करते हैं, ठीक है? स्टार्ट करने से पहले सभी को पहुंचा दो ये वीडियो, सभी के पास सेंड कर दो। यस रेडी, कमेंट करो कि हम रेडी हैं। उसके बाद ये भी बता दो कि हमने वीडियो को सेंड कर दिया, सभी के पास शेयर कर दिया। बताओ बताओ बताओ, शेयर कर दिया सभी ने वीडियो को? चलो तो स्टार्ट करते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है find the area of square park whose perimeter is 320 metre. आपको क्या करना है, एक स्क्वायर पार्क का एरिया फाइंड आउट करना है जिसका Perimeter क्या होगा, 320 मीटर होगा। ठीक है, ये एक स्क्वायर पार्क है, हमने ड्रॉ कर लिया। इसका Perimeter क्या है, 320 मीटर है। अगर ये स्क्वायर है बेटा तो इसकी सारी साइड्स क्या होंगी, इक्वल होंगी। इसकी सारी साइड्स क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो इसका जो Perimeter है वो कितना हो जाएगा, तो स्क्वायर का जो Perimeter होता है, perimeter ऑफ स्क्वायर, ठीक है, तो perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होता है बेटा, ये इक्वल होता है 4 टाइम्स ऑफ ए के, अगर इसकी साइड ए है तो। अब आपको देखो Perimeter गिवन है यहाँ पे 320, तो हमने लिख लिया perimeter ऑफ स्क्वायर की जगह पे 320 metre which is equals to 4 times of A. अब हमें क्या करनी है, ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। हमें क्या करनी है, ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे 4 ए के साथ मल्टीप्लाई में है, इक्वल के इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। तो ए इज इक्वल्स टू कितना आ गया बेटा, 320 डिवाइडेड बाय 4। अब इसको डिवाइड करके देख लेते हैं क्या आ रहा है साइड, तो कर लेते हैं 320, यहाँ पे लिख लिया 4, 4 की टेबल पढ़ो, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट और फोर एट ज़ा थर्टी टू। तो कितना आ गया, फोर एट ज़ा थर्टी टू आ गया। तो ये पूरा कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, 0। ठीक है, तो इसको हमने 4 से कैंसिल किया तो फोर एट ज़ा थर्टी टू, यानी कि साइड जो है बेटा ये आ गई 80 मीटर। अब इसकी साइड कितनी हो गई, 80 मीटर हो गई। तो जब भी आपको किसी भी चीज का Perimeter गिवन हो और आपसे पूछे Area, या फिर आपको Area गिवन हो और आपसे पूछे Perimeter, तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले उसकी साइड निकाल लेनी होगी। Area गिवन है तो भी साइड निकाल लो, Perimeter गिवन है तो भी साइड निकाल लो। ओवरऑल आपको सबसे पहले साइड निकाल लेनी है। तो आप निकाल लिए साइड, साइड कितनी आ गई, तो साइड आ गई 80 मीटर के इक्वल। अब आपको फाइंड आउट करना है Area. तो स्क्वायर का Area क्या होता है, area of square क्या होता है बेटा, area of square is equals to side into side. तो क्या हो जाएगा, साइड इंटू साइड।
कितनी आई है साइड आपकी? 80 मीटर आई है, तो 80 metre multiplied by 80 metre which is equals to eight eight जा सिक्सटी फोर और टू जीरो हम इसके आगे लगा देंगे और कर देंगे मीटर का स्क्वायर। तो Area of square क्या हो गया? ये हो गया six hundred, six thousand four hundred metre का स्क्वायर। समझ में आया? तो इसका Area क्या हो गया? 6400 मीटर स्क्वायर। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का जो आंसर हो गया 6400 मीटर का स्क्वायर, ये हो गया स्क्वायर पार्क का Area. गॉट इट? समझ में आ गया? कमेंट करो, कमेंट करो, यस समझ में आ गया। किसी को कोई डाउट है? मैं फिर से एक बार बताती हूँ। अगर आपको स्क्वायर पार्क का Perimeter गिवन था तो Perimeter क्या होता है स्क्वायर का? 4 टाइम्स ऑफ ए होता है। तो फोर ए की वैल्यू यानी कि 4 टाइम्स ऑफ साइड होता है। तो फोर ए की वैल्यू आपको दिया गया है 320। यहाँ से आप निकाल लो साइड कितनी आ गई, 80 मीटर आ गई। अब आपको साइड पता चल गया तो Area तो निकल जाएगा ना, साइड पता है तो Area निकल जाएगा स्क्वायर का। क्या होता है, side into side which means 80 into 80, तो it is equal to 6400 metre का स्क्वायर। यूनिट जरूर से लिखा करो, यूनिट नहीं लिखोगे तो एग्जाम में मार्क्स कट जाएंगे, है ना। तो यूनिट को जरूर से लिखा करो। यहाँ तक क्लियर हुआ? आ जाते हैं हम लोग next question. Question number second को देखिए क्या है, पढ़िए और आंसर करने की कोशिश करिए। Find the breadth of a rectangular plot of land if its area is 440 meter square and length is 22 meter. Also find its perimeter. तो हमें क्या करना है इस क्वेश्चन में, बताओ बताओ इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है? हमें फाइंड, फाइंड आउट करना है ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगुलर प्लॉट और उसका Perimeter भी फाइंड आउट करना है। आपको गिवन क्या क्या है, तो जो जो चीजें गिवन होती हैं उसको लिख लेते हैं हम लोग। क्या गिवन है बेटा, हम लोग कर रहे हैं सॉल्यूशन, ठीक है। और आपको गिवन क्या क्या है, तो हमें गिवन है प्लॉट का Area. क्या गिवन है, हमें गिवन है प्लॉट का Area 440 मीटर स्क्वायर। और क्या गिवन है, और हमें गिवन है लेंथ, ठीक है। और क्या गिवन है, लेंथ गिवन है, ये कितनी है, 22 मीटर है। तो रेक्टेंगुलर प्लॉट है, तो रेक्टेंगुलर प्लॉट का Area क्या होता है बेटा, रेक्टेंगुलर प्लॉट का जो Area होता है वो होता है लेंथ इनटू ब्रेथ। तो Area इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा यहाँ से, लेंथ इनटू ब्रेथ। Area भी गिवन है आपको, रख लेते हैं Area के जगह पे 440 मीटर स्क्वायर। लेंथ कितनी गिवन है, लेंथ गिवन है 22, यहाँ पे रख लिया। ब्रेथ हमें निकालनी है तो ये हमने रख लिया बी। अब यहाँ से सॉल्व कर लो तो बी इज इक्वल्स टू आ जाएगा 440 डिवाइडेड बाय 22। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसको किससे कैंसिल करेंगे, सीधा आप लोग डिवाइड ही कर लो, है ना। डिवाइड करके दिखा देते हैं। 440 आगे हो गया 22, तो 22 की टेबल पढ़ो, 22 वन ज़ा 22, 22 टू ज़ा 44, तो 2 हो गया, ये हो गया 44, पूरा पूरा कैंसिल हो गया, 0 को हमने यहाँ पे लगा दिया। तो इससे जब ये कैंसिल होगा कितना आ जाएगा बेटा, तो ये आ गया 20 मीटर। तो ब्रेथ कितनी हो गई, ब्रेथ हो गई 20 मीटर। तो पहला आंसर हमारा आ चुका है। ब्रेथ फाइंड आउट करनी थी तो ब्रेथ हो गई 20 मीटर। ये हो गया हमारा फर्स्ट आंसर। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, इसका Perimeter फाइंड आउट करना है। तो रेक्टेंगल का Perimeter क्या होता है बताओ जल्दी से। पहला आंसर हमारा आ चुका है ब्रेथ। अब बताओ रेक्टेंगल का Perimeter कितना होता है। तो Perimeter जो होता है रेक्टेंगल का, बताओ बताओ आप लोग आंसर भी करो। Perimeter जो होता है रेक्टेंगल का ये होता है 2 टाइम्स लेंथ प्लस ब्रेथ। कितना होता है, 2 टाइम्स लेंथ प्लस ब्रेथ। तो 2 हो गया, लेंथ की वैल्यू आपको एग्जैक्टली पता ही थी 22, रख लिया यहाँ पे 22। ब्रेथ कितना है बेटा, ब्रेथ हो गया 20। तो इन दोनों को एडिशन कर लो, कितना हो जाएगा, 2 आगे एज इट इज लगे रहने दो, 22 प्लस 20 कितना हो गया, 42 हो गया। अब 42 मल्टीप्लाइड बाय 2 करो कितना हो जाएगा, 2 2 ज़ा 4, यहाँ पे करके देख लो, 42 मल्टीप्लाइड बाय 2 तो 2 2 ज़ा 4, 4 2 ज़ा 8, कितना आ गया, 84 आ गया। तो इसका जो Perimeter है ये हो गया 84 मीटर। ठीक है, तो बेटा Perimeter कितना आ गया, तो Perimeter आ गया 84 मीटर। कंफर्म हो गया, क्लियर हो गया अच्छे से? कमेंट करो, कमेंट करो जल्दी जल्दी सभी लोग कमेंट करो, यस मैम क्लियर। तो हमने क्या किया, Area हमको गिवन था, लेंथ गिवन था, तो Area और लेंथ का यूज करते हुए हमने फाइंड आउट कर लिया ब्रेथ, और ब्रेथ फाइंड आउट हो गई। उसके बाद हमने क्या किया बेटा, Perimeter का फॉर्मूला लगाया और लेंथ और ब्रेथ हमारे पास थी तो हमने आराम से निकाल लिया Perimeter. ठीक है, क्लियर हुआ। Area इज इक्वल टू इतना हो गया, लेंथ इंटू ब्रेथ, लेंथ हमें पता थी, Area पता थी, उससे हमने फाइंड आउट कर लिया ब्रेथ और फिर उसको रख दिया Perimeter के फॉर्मूले में, तो हमने निकाल लिया इसका Perimeter. ओके, क्लियर हो गया। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 3 को पढ़िए क्या है, the area of a square park is the same as of the rectangular park. जो स्क्वायर पार्क का Area है ना, ये सेम है किसके, रेक्टेंगुलर पार्क के Area के। उसके बाद if the side of square park is 60 metre, square park की साइड कितनी है, 60 मीटर आपको गिवन है, and the length of the rectangular park is 90 metre. Rectangular park की लेंथ कितनी दी है, 90 मीटर। तो आपको क्या करना है, find the breadth of rectangular park, है ना, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Find the breadth of rectangular park, आपको ये फाइंड आउट करना है। कैसे करोगे फाइंड आउट, एनी गेसेस बताओ, कमेंट सेक्शन में आंसर करो। एनी गेसेस, कैसे फाइंड आउट करोगे, बताओ बताओ बताओ, कैसे फाइंड आउट करोगे आप लोग, कैसे कैसे बताओ, जल्दी से बताओ।
तो आपको दिया क्या है वो लिख लेते हैं। तो आपको गिवन है area of square, है ना, क्या गिवन है, area of square is equals to, अब ये क्वेश्चन मार्क हटाते हैं क्योंकि मैं आपको सॉल्यूशन बता रही हूँ। ओके, तो देखो area of square is equals to क्या दिया हुआ है, area of rectangle, ठीक है, क्या दिया हुआ है, area of rectangle दिया हुआ है। तो area of square क्या होता है बेटा, साइड इंटू साइड, तो side into side means A into A. Area of rectangle क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हमें क्या करना है क्वेश्चन में। तो साइड ऑफ स्क्वायर तो गिवन है 60 इंटू 60, लेंथ कितनी गिवन है, लेंथ आपको गिवन है 90 मीटर, है ना, तो लेंथ हो गई 90 मीटर। और ब्रेथ कितनी है बेटा, वही तो फाइंड आउट करना है, तो ब्रेथ हमको फाइंड आउट करना है। तो क्या करेंगे, 60 इंटू 60 का मल्टीप्लाई कर लो, कितना हो जाएगा 3600, 6 इंटू 6 36, 6 सिक्स हो गया 36, दो जीरो हमने आगे लगा दिया, तो ये हो गया is equals to 90 metre into B. अब ये यहाँ पे बी के साथ मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा बेटा, डिवाइड में हो जाएगा। तो बी की वैल्यू कितनी आ गई, 3600 डिवाइडेड बाय 90। सॉल्व कर लो, 0 से एक जीरो कैंसिल हो गया, कितना बचा 360 अपॉन में 9। 9 की टेबल पढ़ो, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो नाइन फोर जा हो जाएगा थर्टी सिक्स, मीन्स ये बी की वैल्यू आ गई 40। तो ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क क्या आ गया बेटा, ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगुलर पार्क आ गया 40 मीटर। क्या क्लियर हुआ, क्या क्लियर हुआ आप सभी को, बताओ बताओ, क्लियर हो गया? जल्दी से कमेंट करो आंसर आपको क्लियर हो गया, समझ में आया? आपको गिवन था कि जो स्क्वायर का Area है ये इक्वल है रेक्टेंगल के Area के, तो स्क्वायर का Area क्या होता है, साइड इंटू साइड, रेक्टेंगल का Area क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। हमने सभी की वैल्यू रख ली और सॉल्व कर लिया तो हमारा आंसर आ गया। कमेंट करो, कमेंट कमेंट करके बताओ क्या समझ में आ गया, क्या समझ में आ गया, कमेंट करके बताओ जल्दी से। ओके, तो आते हैं हम लोग नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है देखते हैं। The length and breadth of a rectangular piece of land are 500 meter and 300 meter respectively. Find its area. And second क्या है, the cost of the land if 1 meter square of the land cost is rupees 1000. Then आपको फाइंड आउट करना है कि टोटल, उसको टोटल Area को करने में कितना कॉस्ट लगेगा। ठीक है, तो पहले आप Area फाइंड आउट करो, उसके बाद फिर हम लोग कॉस्ट भी फाइंड आउट करेंगे। तो क्या क्या दिया है, लेंथ दिया है, ब्रेथ दिया है किसका, लेंथ और ब्रेथ दिया हुआ है, किसका दिया है, रेक्टेंगल का। तो रेक्टेंगल का Area निकालना है, पहला निकाल लेते हैं, सिंपल सा है। अब तो ये आप लोगों को बहुत इजी लग रहा होगा। Area निकालना है रेक्टेंगल का, बिल्कुल निकाल लेंगे। क्या करना है, area is equals to length into breadth, L into B. L की वैल्यू 500 मीटर, 500 मीटर, बी की वैल्यू 300 मीटर यानी कि ब्रेथ। तो ब्रेथ कितनी गिवन है, 300 मीटर। कितना आ गया Area, तो Area आ गया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फोर जीरो आगे बढ़ा दो, टू जीरो यहाँ के, टू जीरो यहाँ के, तो फोर जीरो आगे बढ़ गया, तो ये हो गया 15। कितना हो गया, one tens hundred thousand ten thousand lakh, one lakh fifty thousand metre square. ये इसका आ गया Area. इतना ज्यादा बड़ा सा है ग्राउंड, है ना। तो कितना बड़ा है, one lakh fifty thousand metre square आ गया इसका Area. अब देखो, अगर cost of land of 1 metre square is 1000, अगर 1 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट 1000 रुपए है, ठीक है, समझना अच्छे से, अगर 1 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट 1000 रुपए है तो यहाँ पे तो आया है 1,50,000 मीटर स्क्वायर, इसकी कॉस्ट क्या होगी बताओ बताओ, यूनिटरी मेथड अप्लाई करो। तो अगर वन लाख वन मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है 1000, तो फिफ्टीन, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की कॉस्ट कितनी होगी बेटा, तो इसी में मल्टीप्लाई कर दो और बड़े आंसर आएंगे, ठीक है, और ज्यादा जीरो जीरो लग जाएगा, तो क्या हो जाएगा बताओ बताओ, सॉल्व करके इसका आंसर बताओ, कितने जीरो लगाएंगे, तो वन फाइव तो लिखेंगे ही, ये फोर जीरो तो लगाएंगे ही लगाएंगे, उसके बाद थ्री जीरो और लगा दो, 1 2 3, दिख रहा है इतना नीचे हो गया, ऊपर लिख देते हैं, तो इसका आंसर क्या आया है, 1 5 1 2 3 4 5 6 7, इतने जीरो लगेंगे मीटर, ये टोटल रुपीस में आपका कॉस्ट आएगा, ठीक है। तो इस Area को बनाने में जो कॉस्ट आ रहा है वो हो गया इतना रुपीस, यानी कि ये हो गया आपके सेकेंड वाले का आंसर। ओके, तो ये क्या हो गया, सेकेंड वाले का आंसर हो गया आपका। समझ में आ गया बेटा? फर्स्ट वाले का आंसर निकालना था हमको Area, Area तो लेंथ और ब्रेथ से सिंपल निकल गई। अब आपको 1 मीटर स्क्वायर लैंड की कॉस्ट दी गई थी 1000 रुपीज और आपका Area इतना ज्यादा ऑलरेडी आ चुका था, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 में, तो इसकी भी कॉस्ट पता चल जाएगी, ठीक है। चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, find the area of each of the following parallelograms. तो पैरेललोग्राम का Area क्या होता है बताओ, कल ही हमने आपको सारे फॉर्मूले बताए थे और बोला था कि सारे फॉर्मूले को अच्छे से याद भी करके रखना, ठीक है। तो ये हो गया पहला वाला और ये हो गया दूसरा वाला। चलो बताओ इसका आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी जल्दी सभी लोग बता दो, पैरेललोग्राम का Area क्या होता है।
इसका Area क्या होगा और इसका Area क्या होगा, कमेंट सेक्शन में बताओ। चलो बताओ सभी लोग कमेंट सेक्शन में कि इसका Area क्या होगा। ठीक है, तो देखते हैं किसका आंसर करेक्ट आते हैं। वैसे आप लोग आंसर तो करेक्ट दे ही लोगे। तो पैरेललोग्राम का Area क्या होता है बेटा? Base into height, simple, base into height. ये बेस कितना दिया है फर्स्ट वाले में, तो बेस है सेवन, हाइट कितनी गिवन है, हाइट है फोर, मल्टीप्लाई कर लो तो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, कितना आ गया answer, twenty eight centimetre square. Unit जरूर से ध्यान देना सभी लोग, यूनिट नहीं ध्यान दोगे तो आंसर करेक्ट होने के बाद भी मे भी चांसेस बनते हैं कि आपको टीचर नंबर नहीं दे, तो क्यों रिस्क लेना, यूनिट लगा देना, है ना। चलो तो उसके बाद आप सेकंड वाले का आंसर बताओ। सेकंड वाले का आंसर क्या होगा, सेम जैसे फर्स्ट में किया है वैसे यहाँ पे भी, तो इसका भी तो वही होगा, बेस इंटू हाइट। बेस कितनी है बेटा, फाइव, हाइट कितनी है, थ्री, तो बेस इंटू हाइट से निकलेगा Area. Area क्या हो गया, फिफ्टीन सेंटीमीटर और मीटर, तो फिफ्टीन मी सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, कितना हो गया, फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हो गया इस वाले पैरेललोग्राम का Area, और ट्वेंटी एट सेंटीमीटर स्क्वायर ये हो गया इस वाले पैरेललोग्राम का Area. समझ में आया? क्वेश्चन नंबर फाइव तक हमारे हो चुके हैं, फाइव क्वेश्चंस और बचे हैं, तो बता दो, थोड़ी सी बातें कर लेते हैं, क्या समझ में आ गए सारे क्वेश्चंस? बताओ बताओ, ये जो हमने क्वेश्चन अभी किए ये क्या आपको समझ में आ गए? ओके, तो चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, बहुत ही सिंपल सा, find the area of each of the following triangle. अब आपको निकालना है ट्रायंगल का Area, तो फर्स्ट वाले का आंसर बताओ और सेकंड वाले का आंसर बताओ। बताओ बताओ जल्दी से, ट्रायंगल का Area क्या होता है, area of triangle, यहाँ पे हमने इसकी कर दी नेमिंग ए बी सी, इसकी भी कर दी ए बी सी। तो बताओ क्या होगा। और ये वाला ट्रायंगल क्या होता है बेटा, देखो यहाँ पे इसका एंगल एक 90 डिग्री है, तो इस ट्रायंगल को हम लोग बोलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। क्या बोलते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल। ओके, क्या बोलते हैं, okay let me correct the spelling of right, R I G H T. तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल। ओके, तो चलो area of a triangle A B C कितना हो जाएगा, वन अपॉन में two into base into height. तो क्या लेंगे, वन अपॉन में टू इंटू बेस क्या गिवन है, बेस गिवन है फोर, बी इज इक्वल टू कितना गिवन है बेटा, फोर सेंटीमीटर, तो ये हो गया फोर इंटू हाइट कितनी गिवन है, तो हाइट गिवन है आपको थ्री सेंटीमीटर, तो इंटू हमने कर लिया थ्री से। अब टू से देखो ये फोर कैंसिल हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर हो गया, क्या बच गया, तो ये बच गया सिर्फ टू इंटू थ्री।
तो टू इंटू थ्री कर लो, कितना आ जाएगा, टू इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स, और किसमें, यूनिट में, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो पहले वाले का आंसर क्या आ गया बेटा, सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर जो है ये इस वाले का एरिया हो गया। क्या हो गया, सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर, ये इस वाले का एरिया हो गया फर्स्ट वाले का, ठीक है। चलो तो सभी लोग जल्दी से नोट कर लो जिसके आंसर आ गए थे। आ गए थे तो अच्छी बात है, नहीं आए थे तो देख लो, समझ लो क्या समझ में आ गया। Area of triangle क्या होता है बेटा, वन अपॉन में two into base into height होता है। तो बेस हमने वैल्यू पुट कर दी, हाइट की वैल्यू पुट कर दी, हमारा आंसर आ गया सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। चलो तो आते हैं नेक्स्ट वाला, सेकंड वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो हम लोग कर लेते हैं सेकंड वाले क्वेश्चन को आप सॉल्व। तो सेकंड वाले क्वेश्चन को भी वही सेम फॉर्मूला लगाना है, area of triangle ABC, ठीक है, area of triangle ABC is equals to one upon में two into base into height. तो बेस क्या है बेटा, ये है थ्री, हाइट कितनी है, हाइट है फोर, तो बेस की जगह पे रख देंगे थ्री और हाइट की जगह पे रख देंगे फोर। तो इस बार भी देखो कुछ वही आंसर आ रहा है, फोर को हमने कैंसिल किया टू से तो टू आ गया, तो यहाँ पे क्या आ गया three into two which is equals to six centimetre square. तो दोनों के आंसर क्या आ गए, दोनों ट्रायंगल का एरिया आ गया six centimetre square. Okay, got it. तो फर्स्ट वाले का और सेकंड वाले का दोनों ट्रायंगल का एरिया आ गया six centimetre square. Let me check किसके किसके आंसर करेक्ट हैं, लेट मी चेक। ओके, तो मैं देखती हूँ किसके किसके आंसर करेक्ट है और आप सभी को कमेंट में ही रिप्लाई करूंगी कि कॉन्ग्रेचुलेशन आपके आंसर करेक्ट है, है ना। यहाँ से तो मैं कुछ नहीं बोल पाऊंगी, कमेंट सेक्शन में ही मैं बोल रही हूँ आज। आज यहाँ पे आपके कमेंट नहीं रीड कर रही हूँ, आज आपको रिप्लाई कर रही हूँ कमेंट सेक्शन में, आप सभी को तो पता ही है, है ना। चलो तो हो गया बेटा, सिक्स वाले का आंसर करेक्ट हो गया, सभी को समझ में आ गया। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, फाइंड द मिसिंग वैल्यूज। ये आपको गिवन है, देखो किसी की बेस दिया है, हाइट दिया है और क्या दिया है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। तो यहाँ पे सब जगह एरिया ऑफ पैरेललोग्राम गिवन है और एरिया ऑफ पैरेललोग्राम गिवन है, आपको एक जगह बेस दिया है तो कहीं पे हाइट दिया है और ये है फिल इन द ब्लैंक्स, जहां जहां पे नहीं फिल है वही आपको क्या करना है, फिल करना है। तो चलो फटाफट से फिल करो, क्या क्या होना चाहिए, कैसे फिल करेंगे, कैसे फिल करेंगे बताओ बताओ बताओ। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या होता है, area of parallelogram is equal to होता है बेस इनटू हाइट।
है ना, बेस इंटू हाइट होता है। तो फर्स्ट वाले में आपको बेस गिवन है और Area गिवन है, तो कैसे निकालोगे हाइट? बेस गिवन है और Area गिवन है, तो Area इज इक्वल टू हो जाएगा base into height which is equal to 20 into height. अब इसी को डिवाइड कर दो, क्या 246 को डिवाइड कर दो 20 से, ठीक है, अंदर लिख लो 246 और बाहर लिख लो 20, डिवाइड करो तो क्या आंसर आ जाएगा बताओ, बताओ जल्दी से क्या आंसर आ जाएगा। 246 को डिवाइड कर लो 20 से, कितना आंसर आएगा बेटा? पॉइंट में आएगा, डेसिमल में आएगा, तो करते हैं 21 ज़ा 20, तो ये हो गया, माइनस करेंगे 4 बचा, 6 को हमने उतार दिया ऐसे ही, 22 ज़ा 40, तो ये हो गया 40, ये क्या हो गया, माइनस करेंगे यहाँ पे 6 बचा, अब हमने डेसिमल लगाया, यहाँ पे आ गया एक 0, अब कितने टाइम्स में जाएगा, 3 टाइम्स में, तो ये हो गया 60 और ये हो गया पूरा पूरा कैंसिल, तो आपका आंसर कितना आ गया 12.3 मीटर सेंटीमीटर, ठीक है, सारी यूनिट सेंटीमीटर में, तो आपका आंसर भी सेंटीमीटर में, तो हो गया 12.3 सेंटीमीटर। ये क्या हो गई, ये हो गई पैरेललोग्राम की हाइट। ओके, ये क्या हो गई, पैरेललोग्राम की हाइट हो गई। चलो बी वाले का आंसर आप लोग खुद से बताओ, बी वाले का आंसर आप लोग खुद से बताओ जल्दी से, देखते हैं किसके आंसर करेक्ट आते हैं। चलो चलो बताओ बी वाले के आंसर बताओ। ओके फास्ट बताओ सभी लोग जल्दी से आंसर कि बी वाले का आंसर क्या करेक्ट होगा। चलिए बताइए सभी लोग जल्दी जल्दी। ओके सभी के कमेंट्स मैं देख रही हूँ, बताओ सभी लोग जल्दी से। तो हमें क्या करना है, वही सेम काम करना है बेटा, Area ऑफ पैरेललोग्राम निकालना है। इस बार इसमें दिया है हमको हाइट, तो निकाल लेते हैं। अब हमें करना है बेस फाइंड आउट करना है और हाइट गिवन है कितना, हाइट गिवन है 15, तो डिवाइड कर लेना। क्या करना है, इसको डिवाइड कर लो 15 से, तो इसको 15 से डिवाइड करो, बताओ कितना आएगा, जल्दी जल्दी बताओ कितना आएगा। 154.5 डिवाइडेड बाय 15 करोगे तो कितना आएगा बताओ। चलो बताओ बताओ डिवाइड करके बताओ जल्दी से क्या आना चाहिए, बताओ बताओ जल्दी से डिवाइड करके बताओ तो मैं आपको बताती हूँ क्या आना चाहिए। मेरे पास तो पता है, हमें तो पता है आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, 10.3 सेंटीमीटर। ये क्या हो जाएगा, तो 10.3 सेंटीमीटर ये हो जाएगा बेस। कैसे फाइंड आउट किया चलो बताते हैं। देखो तो 15.4 को जब आप डिवाइड करोगे ना, देखो क्या करना है, फिफ्टीन वन हंड्रेड फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव को डिवाइड करना है किससे, 15 से। तो 15 की टेबल पढ़ो, 15 वन जा 15, ये हो गया कैंसिल, है ना, क्या आ गया, 4 आ गया। अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, 0 लगाएँगे, जिससे कि यहाँ पे भी 0 लग जाएगा, है ना। अब 15 की टेबल पढ़ो, 15 वन जा 15, 15 टू जा, बताओ बताओ 15 टू जा जल्दी बताओ। थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव। तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे? डेसिमल लगाएंगे और इस वाले को भी देखो यहाँ पे डेसिमल लगाएंगे और इस वाले के भी हम उतार लेंगे, है ना। अब यहाँ पे इसके बाद डेसिमल लगा था तो हमें डेसिमल लगाना ही पड़ेगा, हम डायरेक्ट दो डिजिट नहीं उतार सकते, इसलिए हमने पहले लगा दिया यहाँ पे जीरो और उसके बाद डेसिमल लगा था तो हमने उसको उतार के यहाँ पे भी लगा दिया डेसिमल अपने आंसर में। और फिफ्टीन थ्री ज़ा क्या होता है बेटा, तो फिफ्टीन थ्री ज़ा होता है फोर्टी फाइव, तो ये हो गया इससे पूरा पूरा कैंसिल। समझ में आया? एक बार फिर से समझो, एक बार फिर से समझो, ज्यादा अच्छे से क्लियर होगा। देखो 154.5 था और आपको क्या करना था, 15 से करना था इसको डिवाइड। 15 वन ज़ा क्या हो गया, 15 हो गया, ये पूरा तो कैंसिल हो गया। अब हमने इस 4 को उतार लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। हमें क्या करना है, एक डिजिट और उतारनी है, तो उसके लिए हमें लगाना पड़ेगा यहाँ पे 0, ठीक है, यहाँ पे लगाना पड़ेगा 0, तो एक डिजिट और आ जाएगी। पर ये डिजिट जो है बेटा डेसिमल के एक प्लेस के बाद है, तो हमें भी आंसर सेम रखना है अपना, इसलिए हमने यहाँ पे भी डेसिमल लगा दिया। हो गया हमारा काम कंप्लीट। अब 15 की टेबल पढ़ लो कि 45 आ जाए, तो 15 थ्री ज़ा हो जाएगा 45 और हमारा आंसर क्या हो गया, आ चुका है। तो आपका आंसर क्या हो गया, 10.3 सेंटीमीटर, ये हो गया इसका बेस। ओके, चलो अब नेक्स्ट वाले का आंसर भी आप लोग सभी लोग बता दो, नेक्स्ट वाले का आंसर भी जल्दी जल्दी से बता दो, इसको हम सॉल्यूशन नहीं करवाएंगे, इजी सा है, आप लोग कर सकते हो। चलो तो डेसिमल का डिवीजन तो मैंने आपको बताया ही, तो वो तो आप लोग कर सकते हो, है ना। चलो तो क्या करना है यहाँ पे आपको देखो पैरेललोग्राम का Area निकालना है, सॉरी पैरेललोग्राम का Area गिवन है और क्या गिवन है, हाइट गिवन है। तो आपको पैरेललोग्राम का Area गिवन है और हाइट गिवन है, आपको फाइंड आउट करना है इसमें भी बेस। तो b into eight point four divide कर लो, किसको डिवाइड करोगे, 48.72 डिवाइडेड बाई 8.4 करेंगे तो आपकी आ जाएगी b की वैल्यू, है ना। किसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी, b की वैल्यू। तो आप लोग डिवाइड करके देखना आंसर क्या आ जाएगा बेटा, बताओ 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 जल्दी से आंसर क्या आना चाहिए इसका, कमेंट करो सभी लोग, कमेंट करो। ओके, तो इसका आंसर बेटा हो जाएगा 5.8 सेंटीमीटर। क्या आ जाएगा, 5.8 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, कैलकुलेटर से अभी कर लो, फिर बाद में आप लोग डिवाइड करके आराम से देखना, 5.8 ही आएगा। कैसे, सिंपल सा देखो ट्रिक, आपको सिंपली क्या करना है, 84 को डिवाइड कर लेना है 58 से। क्या करना है, 84 को मल्टीप्लाई, ठीक है, 84 को 58 से मल्टीप्लाई कर लेना, देखना आप यही आएगा। और डेसिमल लगाए तो यहाँ पे भी एक डेसिमल लगा दो, और यहाँ पे ऑलरेडी डेसिमल लगा है तो दो डेसिमल के बाद लग गया यहाँ पे, है ना। चलो नेक्स्ट वाले का आंसर करो, नेक्स्ट वाले का आंसर करो बेटा, सभी लोग नेक्स्ट वाले का आंसर करो। यहाँ पे क्या है देखो, Area गिवन है और हाइट गिवन है, क्या निकालना है, बेस निकालना है। तो area of parallelogram is equals to हो जाएगा क्या, बेस इंटू हाइट। बेस की वैल्यू क्या दिया है आपको, क्या गिवन है बेटा बेस की वैल्यू, ये गिवन है 15.6 और हाइट क्या गिवन है, तो ये गिवन है एच। तो यहाँ से आप सॉल्व करके एच की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा, इसको डिवाइड कर लो 15.6 से, तो देखो ये 16 है और ये 15 है, तो आंसर बहुत ज्यादा नहीं आने वाला है। क्या आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 1.05 सेंटीमीटर। ठीक है बेटा, तो आप लोग इसको कैलकुलेटर से सॉल्व कर लेना, अभी सॉल्व कर लो कैलकुलेटर से, बाद में आराम से इसकी कैलकुलेशन करना, कैलकुलेशन अपने स्ट्रॉन्ग करना। ठीक है, डिवीजन मल्टीप्लिकेशन ये सब आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि कैलकुलेशन मैथ में यही सब होती ही है। ओके, तो यहाँ तक क्लियर हो गया आप सभी को, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 पे। तो क्वेश्चन नंबर 8 में देखो बेटा, अब थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है, अब इसका आंसर आप लोग बताना। If DL and BM are the heights on the side AB and AD respectively of the parallelogram ABCD, जैसा कि आपको डायग्राम में शो हो रहा है कि ABCD एक पैरेललोग्राम है और उसमें क्या है देखो, DL जो है ये AB की हाइट है और MB, MB जो है ये किसकी हाइट है, तो ये है AD की हाइट। ठीक है, BM या फिर MB कह लो, BM जो है ये किसकी हाइट है, तो AD की हाइट है। अब आपको फाइंड आउट क्या करना है, if the area of the parallelogram is 1470 centimeter square and AB is equals to 35, AD is equals to 49, then find the length of BM and DL. तो कैसे करोगे बताओ जल्दी से, कैसे करोगे BM और DL की लेंथ को फाइंड आउट? सिंपल है, अभी हम आपको बताएंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो देखो बेटा, एक काम हम लोग करते हैं, Area ऑफ पैरेललोग्राम। तो Area क्या होता है, Area हमने आपको बताया था, अभी आप इग्नोर कर दो किसको, BM को, आप इस वाले को भूल जाओ, आप इसको देखो ही मत। ठीक है, आपको सिर्फ इतना दिख रहा है, आपको सिर्फ ये दिख रहा है कि ये एक पैरेललोग्राम बना हुआ है और यहाँ पे ये जो है ये इसकी लेंथ हो गई डी और एल, ठीक है, और ये हो गया ए और बी। तो आपको पैरेललोग्राम का Area हमने क्या बताया था, बेस इंटू हाइट, क्या बताया था, बेस इंटू हाइट, तो बेस इंटू हाइट कर लेंगे। Area क्या गिवन है बेटा, Area दोनों का सेम ही रहेगा। Area क्या गिवन है, 1470, क्या गिवन है, 1470 ये Area, और बेस क्या है देखो, ए बी की वैल्यू, ए बी की वैल्यू कितनी है 35, तो ये हो गया 35। और आपको क्या फाइंड आउट करना है, हाइट फाइंड आउट करना है, तो बस निकाल लो। एच इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, One four one thousand four hundred seventy divided by thirty five. Solve करो सॉल्व करो, बताओ जल्दी से क्या आएगा। ये है सेंटीमीटर स्क्वायर में और ये है थर्टी फाइव सेंटीमीटर। तो अभी आप बेटा कैलकुलेटर का यूज कर सकते हो आंसर बताने के लिए, बाद में घर पे अपनी कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग करना, अच्छे से आंसर करना, ठीक है। तो यूज कर लो कैलकुलेटर का, बताओ इसका आंसर क्या आना चाहिए। चलो सभी लोग बताओ इसका आंसर क्या आना चाहिए, बताओ बताओ जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या आना चाहिए बेटा। ओके, तो इसका आंसर आएगा, इसको आप डिवाइड करोगे तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा 42 सेंटीमीटर, ठीक है। तो डीएल की हाइट कितनी आ गई, ये आ गई 42 सेंटीमीटर। ओके, इतना समझ में आ गया। हमने क्या किया, बीएम को हटा दिया, बीएम को हम भूल गए, हमने मान लिया हमारे पास सिर्फ इतना एक पैरेललोग्राम है एबीसीडी और उसमें डीएल जो है ये इसकी हाइट है एबी पे। तो पैरेललोग्राम का Area क्या होता है, बेस इंटू हाइट होता है। बेस हमको पता था एबी की वैल्यू यहाँ पे गिवन थी 35, उसके बाद हाइट हमको निकालनी थी तो हमने लिख दिया Area इतना जो गिवन था 35 भी गिवन था, हाइट हमने यहाँ से सॉल्व कर ली, ठीक है। तो ऐसे ही अब हमें कर लेना है नेक्स्ट वाले का भी आंसर बीएम का। तो कैसे निकालेंगे बीएम, आइए देखते हैं। समझ में आ गया ना इतना, जल्दी से कमेंट करके बता दो कि हाँ मैम ये समझ में आ गया। अब नेक्स्ट कैसे करना है ये हमें देखना है, है ना। तो इतना समझ में आ गया सभी को, कमेंट एक बार करके बता दो जल्दी से। चलो तो अब इस बार हमें क्या करना है बेटा, एमबी की यानी कि बीएम की हाइट निकालनी है। तो इस बार हम क्या करेंगे, डीएल को भूल जाएंगे, इस बार हम ये वाला भूल जाएंगे। क्या करेंगे, एक पैरेललोग्राम बना लेंगे और एक पैरेललोग्राम बनाने के बाद हमने ये वाली हाइट क्या ले ली, देखो अब इस बार हमने ले लिया ये वाली हाइट, ठीक है, और ये हो गया बेस डी ए, तो डी ए बेस हो गया और ये हो गई हाइट, और हमें वही हाइट फाइंड आउट करनी है। तो पैरेललोग्राम का Area आपको गिवन है, कितना गिवन था बेटा, Area is equals to होता है बेस इंटू हाइट, और आपको Area क्या गिवन है 1470 सेंटीमीटर स्क्वायर। बेस क्या है वो भी आपको गिवन है एडी की वैल्यू, तो एडी की वैल्यू देखो आपको कितनी गिवन है 49, है ना। एडी की वैल्यू आपको कितनी गिवन है 49, इंटू कर लेंगे हाइट जो आपको फाइंड आउट करनी है, मींस आपको फाइंड आउट करनी है बी एम की लेंथ। तो हाइट की जगह पे हम लिख सकते हैं यहाँ पे सिंपली बी एम, है ना। आपको बी एम की लेंथ फाइंड आउट करनी है, तो इस 49 को इधर ले आओ, ये हो जाएगा डिवाइड में, तो 1470 डिवाइडेड बाय कर लो 49 which is equals to the B M. Solve करके बताओ इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी से सभी लोग सॉल्व करो और बताओ इसका आंसर क्या आना चाहिए। चलो तो जल्दी लोग सभी लोग सॉल्व करो जल्दी से, जल्दी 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 फास्ट सॉल्व करो, बताओ आंसर क्या आएगा।
ओके, तो इसको अगर हम इससे डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा बेटा, थर्टी। थर्टी आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, 49 का आप मल्टीप्लाई कर लो सिंपली 3 से, किससे कर लोगे, 3 से, तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, सेवन आ गया, 2 कैरी हो गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और टू फोर्टीन, तो वन फोर्टी सेवन आ गया ना। इससे ये पूरा कैंसिल हो गया, एक जीरो बच गया, तो बी एम की लेंथ कितनी आ गई, 30 centimetre. Got it, got it, got it, got it. Comment करके बताओ क्या समझ में आ गया, कमेंट करके बताओ क्या समझ में आ गया। बस सिंपली आपको इसमें क्या करना था, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम को याद रखना है कि एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या होता है। तो क्या होता है, बेस इंटू हाइट होती है। तो आप बेस रख लो, हाइट रख लो, पैरेललोग्राम का एरिया तो दिया ही था, बेस दिया था, हाइट हमने आराम से निकाल ली। ठीक है, समझ में आ गया। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 देखो बेटा क्या है। क्वेश्चन नंबर 9 में आपको फाइंड आउट करना है, find the circumference of a circle with the following radius. आपको रेडियस दिया है एक बार 14 सेंटीमीटर, दूसरे बार रेडियस गिवन है 21 सेंटीमीटर। तो करो पहले वाले का आंसर बताओ, क्या निकालना है, सरकमफ्रेंस, यानी कि सर्कल का Perimeter है ना। तो सर्कल का जो सरकमफ्रेंस होता है ये क्या होता है बेटा, 2 पाई आर होता है। अब आर की वैल्यू फर्स्ट वाले में आपको क्या गिवन है, आर की वैल्यू फर्स्ट वाले में आपको गिवन है 14, तो रख लेते हैं 2 इंटू पाई की वैल्यू, ये हम निकाल रहे हैं पहले वाले के लिए, ठीक है, 2 इंटू पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7, आर की वैल्यू 14 सेंटीमीटर जो कि आपको गिवन है, 7 से इसको कैंसिल कर लीजिए, 7 टू ज़ा हो जाएगा 14, है ना, क्या बच गया, 2 इंटू ट्वेंटी टू इंटू 2, तो सभी को मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना आ जाएगा 88 सेंटीमीटर, है ना। Perimeter ये सब हमेशा किसमें होता है, सेंटीमीटर में। एरिया किसमें होता है बेटा, स्क्वायर में होता है, सेंटीमीटर का स्क्वायर, मीटर का स्क्वायर, ये सब होते हैं एरिया के यूनिट्स। और Perimeter की यूनिट्स क्या होती है, नॉर्मली जो साइड्स की यूनिट होंगी वही Perimeter की एरिया हो जाएगी, यूनिट हो जाएगी। तो Perimeter की यूनिट क्या हो गई, सेंटीमीटर, और इसका आंसर क्या आ गया, 88 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अगर किसी सर्कल की रेडियस 14 सेंटीमीटर है तो उसका Perimeter हो जाएगा 88 सेंटीमीटर। नेक्स्ट वाले का फाइंड आउट करो, बताओ जल्दी से नेक्स्ट वाले का आंसर। चलो सेकंड वाले का आंसर सभी लोग बताओ जल्दी से, सेकंड वाले का आंसर क्या होगा। तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, 2 पाई आर. अब हमारी आर की जो वैल्यू है ये इसमें चेंज हो जाएगी। तो आर की वैल्यू क्या दी है, 2 इंटू ट्वेंटी टू बाय सेवन इंटू करना है क्या, 21 इस बार, ठीक है, इस बार 14 नहीं 21 करना है। तो 7 से कैंसिल कर लो, सेवन थ्री ज़ा हो गया 21। क्या करेंगे अब, Two into twenty two into three करना है, है ना। तो कितना आ गया बेटा, टू इंटू ट्वेंटी टू कर लो, फोर्टी फोर आ जाएगा। फोर्टी फोर को आप लोग मल्टीप्लाई कर लो थ्री से, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, फिर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ये हो जाएगा थर्टीन। तो कितना आ गया, फोर्टी फोर इंटू हमने थ्री कर लिया तो आ गया आंसर वन हंड्रेड थर्टी टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये किसका सरकमफ्रेंस हो गया, ऐसे सर्कल का सरकमफ्रेंस हो गया जिसकी रेडियस 21 सेंटीमीटर थी। तो रेडियस अगर 21 सेंटीमीटर है तो सरकमफ्रेंस हो जाएगा 132 सेंटीमीटर। रेडियस अगर 14 सेंटीमीटर है तो इसका सरकमफ्रेंस हो जाएगा 88 सेंटीमीटर। अब आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है कि रेडियस अगर 7 सेंटीमीटर होगा तो इसका सरकमफ्रेंस क्या होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर तो आप लोग तुरंत दे दोगे अभी, है ना। तो चलो अभी कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बता दो क्या होगा, बता दो बता दो जल्दी से अभी कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताओ कि अगर सर्कल की रेडियस सेवन सेंटीमीटर है तो उसका सरकमफ्रेंस क्या होगा, बताओ। आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। इसके बाद फिर ये वीडियो यहीं पे एंड कर देंगे, ठीक है। चलो, और आपका कंप्लीट हो जाएगा perimeter and area चैप्टर। तो लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन अब आपके स्क्रीन पे है। Find the area of circumference, sorry, find the area of the following circle given that उसकी रेडियस आपको गिवन है और डायमीटर गिवन है। तो बताओ कैसे फाइंड आउट करोगे सर्कल का एरिया। तो area of circle क्या होता है बेटा, area of circle क्या होता है, ये इक्वल होता है पाई आर स्क्वायर के, है ना। Area of circle किसके इक्वल होता है, पाई आर स्क्वायर के। पहले वाले में आपको देखो रेडियस किसमें दिया है, फोर्टीन मिलीमीटर है, किसमें है, फोर्टीन मिलीमीटर में है, तो रख लेते हैं किसी में भी हो, है ना। तो पाई की वैल्यू twenty two by seven, R की वैल्यू फोर्टीन गिवन है, तो आर देखो यहाँ पे स्क्वायर है तो हमें क्या करना पड़ेगा, फोर्टीन को टू टाइम्स लिखना पड़ेगा। कैंसिल कर लो, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। अब इसका कर लो मल्टीप्लिकेशन, क्या क्या बच गया, twenty two into two into fourteen. तो सॉल्व करो, इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू ट्वेंटी टू इंटू टू करेंगे तो फोर्टी फोर आ गया। फोर्टी फोर इंटू फोर्टीन कर लो, बताओ क्या आएगा, कर लो फोर्टी फोर का मल्टीप्लिकेशन फोर्टीन में करो, जल्दी से बताओ क्या आएगा। कैलकुलेटर का यूज कर सकते हो क्योंकि इतना सिंपल सा मल्टीप्लिकेशन है, कोई इशू नहीं है, इतना तो आप लोग कर ही सकते हो, है ना। तो कितना आ गया बेटा, क्या किया हम लोगों ने, twenty two into two into fourteen किया, तो आपका आंसर क्या आएगा, करके दिखा दे, चलो कर लेते हैं। तो क्या हो गया, फोर्टी फोर इंटू में फोर्टीन, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन सेवनटीन, फिर वन से कर लो, वन इंटू फोर फोर और वन फोर ज़ा फोर, एडिशन कर लो इन सभी का, six seven three ten one eleven, one carry four one five और सिक्स। तो इसका आंसर क्या आ गया, 616। तो Area of circle कितना आ गया, 616 मिलीमीटर का स्क्वायर। ठीक है बेटा, किसमें आएगा, मिलीमीटर में आएगा, क्योंकि यहाँ आपको यूनिट मिलीमीटर में दी थी, तो आपको भी आंसर सेम यूनिट में देना है जिसमें आपका क्वेश्चन होगा। ओके, क्लियर हो गया। अब होने जा रहा है आज का लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन क्या है, डायमीटर आपको गिवन है और आपको निकालना है Area. तो कैसे निकालोगे area of the circle if आपको डायमीटर गिवन होगा तो। चलो मैं ये रफ करती हूँ, ठीक है, ओके ओके, जल्दी से बताओ कैसे निकालोगे। अगर आपको डायमीटर गिवन है और Area of circle निकालना है तो कैसे निकालोगे बेटा? तो आपको क्या करना पड़ेगा, डायमीटर से निकाल लेना है रेडियस, या फिर ऐसे ही निकाल लो। तो हम लोग निकाल लेते हैं पहले डायमीटर से रेडियस। तो डायमीटर इज इक्वल्स टू क्या होता है बेटा, टू टाइम्स ऑफ आर होता है। डायमीटर गिवन है 49, तो is equals to two into R, तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 49 अपॉन में 2। तो ये हो गया क्या, ये हो गया रेडियस। और आपको क्या फाइंड आउट करना है, Area फाइंड आउट करना है। तो Area इज इक्वल्स टू हो जाएगा बेटा pi r square. Area is equals to क्या होता है, पाई आर का स्क्वायर। पाई की वैल्यू 22/7, आर की वैल्यू 49/2 जो अभी आपने निकाला। आर की वैल्यू आपने क्या निकाला, 49/2 निकाला, यही वाली वैल्यू वहां रख दीजिए। तो इंटू 49 अपॉन में 2, कैंसिल कर लो, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, टू से कैंसिल कर लो 11 टाइम्स। क्या क्या बच गया, नीचे के तो सभी कैंसिल हो गए, एक बचा है अभी आई थिंक, है ना, 2 बचा है। तो ऊपर क्या क्या बच गया बेटा, 11 इंटू सेवन इंटू फोर्टी नाइन, और नीचे क्या बचा है, नीचे बचा है 2। तो मल्टीप्लाई करो, 11 इंटू सेवन कितना हो जाएगा, <coughs> 11 इंटू सेवन हो जाएगा 77। 77 में 49 से आप कर लो मल्टीप्लिकेशन, कितना आएगा बताओ, और जो भी आएगा उसी में आपको कर देना है 2 से डिवाइड। तो 77 इंटू फोर्टी नाइन करो, बताओ जल्दी से क्या आएगा। तो 77 में जब आप 49 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा 3773। ठीक है, मैंने खुद कैलकुलेटर का यूज किया है क्योंकि आपको कैलकुलेशन बस बतानी है, बाकी इसका तो मल्टीप्लिकेशन आप इजिली कर सकते हो। तो 3773 ये हो गया इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन। डिवाइड कर देना है आपको किससे, 2 से। तो इसको 2 से कर लो आप लोग डिवाइड, तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा 1866.5। कितना आ जाएगा, सॉरी 1886.5 जो है ये आपका आ जाएगा आंसर। ठीक है, तो आपका आंसर बेटा क्या करेक्ट हो गया, 1886.5। तो होप सो आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, सारे क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे एकदम अच्छे से, क्रिस्टल क्लियर, डायमंड क्लियर, सभी कुछ क्लियर हो गया ना।
बताओ बताओ जल्दी से कमेंट सेक्शन करो कि सभी कुछ क्लियर हो गया। Yes ma'am, all things are clear. बताओ तो सभी लोग बताओ क्या सब कुछ क्लियर हो गया? क्रिस्टल क्लियर हो गया, डायमंड क्लियर हो गया, रूबी क्लियर हो गया, और कौन सा क्लियर होता है? जलेबी क्लियर, सारे क्लियर हो गए। और आप लोगों ने नया शुरू किया है सिल्वर क्लियर, गोल्ड क्लियर और पता नहीं क्या क्या है ना। चलो तो क्या सारे टाइप्स के क्लियर हो गए हैं? अगर हो गए हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो कि सारे क्लियर हो गए हैं। तो फिर आज का सेशन हम लोग यहीं पे एंड कर देते हैं, ठीक है। तो बताओ जल्दी से क्या सभी कुछ क्लियर हो गया? ओके, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो let's crack CBSE 7 channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पे मिल जाए। और अगर लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको ग्रुप से चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और आपको वहां पे भी जितनी लेटेस्ट वीडियो होती है उनकी लिंक सबसे पहले शेयर कर दी जाती है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां से भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां से भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और आपको अगर Unacademy पे कुछ भी चाहिए, फ्री में कंटेंट, फ्री में अनलॉक करना है या फिर कुछ भी स्पेशल क्लासेस देखनी है फ्री में, तो आप क्या कर सकते हो, Unacademy के ऐप पे जाना, Jyoti Jaisawal नेम सर्च करना, उसको फॉलो कर लेना, ठीक है। यानी कि मुझे, मुझे आप फॉलो कर लो और क्या करना, JJLIVE कोड को अप्लाई कर देना और जितने भी कंटेंट हैं फ्री वाले वो सभी क्या हो जाएंगे, अनलॉक हो जाएंगे। और बेटा आपको फ्री में बहुत सारे कंटेंट दिए गए हैं, पीडीएफ प्रोवाइड किया गया है और बहुत कुछ प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। 9 पीएम वाली कोई भी क्लासेस अभी नहीं हो रही है, अभी सिर्फ हमारी क्लासेस किस पे हो रही है, 6 पीएम पे हो रही है, ठीक है बेटा। और अगर आपको स्पेशल क्लासेस देखनी है तो स्पेशल क्लासेस भी आपको मिल रही है, वहाँ पे डेली अपडेट हो जाता है, आप वहाँ पे जाके भी देख सकते हो। ओके, तो आज का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। Bye bye, good night, take care, क्योंकि 9 पीएम वाली तो क्लास है नहीं, इसलिए अभी से गुड नाइट, ओके बाय। सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना। चलो।